तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा छः इतिहास Haryana Board की किताब आपकी हमारा भारत एक और इसका पाठ नंबर सात के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर आज इस वीडियो में होने वाले हैं। पाठ का नाम है विदेशियों के आक्रमण एवं उनका भारतीय संस्कृति में समावेश। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। आपको वीडियो के स्टार्टिंग में एक जानकारी दे देता हूं। आपको ये जो किताब है आपकी हमारा भारत एक, इस पूरी किताब का सॉल्यूशन मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको हर एक चैप्टर के नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यू, ये सारी चीज़ें आपको लिखी हुई भी मिलेंगी, वीडियोस भी मिलेंगी। तो पेज और प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट की पहली कमेंट के अंदर आपको पिन हुआ मिल जाएगा, तो चेक कर लेना। चलो अब शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर्स को। पहला प्रश्न है हमारे पास, किन प्रमुख विदेशी जातियों ने भारत पर हमले करे? अब बहुत सारी विदेशी जातियां भारत के ऊपर आई थी हमला करने, तो इनमें से मेजर जो हमें चैप्टर में देखने को मिली वो थी Indo Greek, Indo Parthian, Shaka, Hun, Kushan, तो ये कुछ जातियां थी। अगला प्रश्न है, भारत में शकों के चार राज्य कौन से थे? चार राज्य थे भारत में शकों के। पश्चिम में था उज्जैन, दक्षिण में नासिका, उत्तर पश्चिम में तक्षशिला, पूर्व में मथुरा। देखो ये चार राज्य आप दो तरीके से कर सकते हो याद। याद करने का तरीका बता रहा हूँ। देखो मैंने ये क्यों लिखा है इस तरीके से, आप सोच रहे हो भाई अजीब सा लिख रखा है, मतलब ये बताने की क्या जरूरत है, पश्चिम में, ये उत्तर में, ये दक्षिण में, क्योंकि ये पूछ सकते हैं आपसे। क्या पूछेंगे एग्जाम में, आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि भारत में शकों का पश्चिमी दिशा में कौन सा राज्य था, तो आपको याद आ जाना चाहिए पश्चिम में कौन सा था, भाई उज्जैन था। तो इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन रोटेट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। सो अब ऐसी गिनती नहीं बढ़ानी ना मेरे को। अब यहाँ पे जो है जैसे चार राज्य पूछे हैं, बस सिर्फ नाम लिख देना इनके, उज्जैन, नासिका, तक्षशिला, मथुरा। लेकिन अगर आपको ध्यान रखना है, पढ़ना इसी हिसाब से है ताकि आप उससे लिखा, देखो सेम लिखोगे ना उत्तर को तब भी गलत नहीं है उत्तर, तब भी सही है। और अगर आप सिर्फ नाम लिखते तब भी सही है। लेकिन आपको अगर पूरा याद करते हो पश्चिम में उज्जैन, आपको याद हो जाएगा पश्चिम में उज्जैन, तो, तो पश्चिम दिशा का पूछ लिया तो याद आ जाएगा उज्जैन था भाई। तो इस तरीके से ये इस क्वेश्चन में से थोड़ा ट्विक कर सकते हैं क्वेश्चन को, ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, कुषाण वंश के प्रमुख राजाओं के नाम बताने हैं। अब ये क्वेश्चन आए ना भी आए कोई बड़े इशू नहीं है। देखो कनिष्क, कैडेफिसिस प्रथम, कैडेफिसिस द्वितीय, तो ये कुछ तीन राजाओं के नाम हमें चैप्टर में देखने को मिले कुषाण वंश के। चौथी बौद्ध, ये जो है ना ये बौद्ध सभा जो थी इसका ध्यान रखना, ये जरूर से याद कर लेना इस चैप्टर से, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक जो है कनिष्क वाला जो क्वेश्चन है वो बता दूंगा मैं साथ के साथ, वो जरूर से जरूर याद करना है आपको, ठीक है। एक बौद्ध सभा को लेकर जितने क्वेश्चन है इस चैप्टर में वो सारे याद करने हैं, और साथ में कनिष्क वाले जो क्वेश्चन है वो खास ध्यान रखना उनका आपको, ठीक है। चलो चौथी महासभा में धर्माचार्य कौन थे? तो इस सभा के प्रमुख धर्माचार्य अश्वघोष, वसुमित्र, नागार्जुन आदि थे। भारत पर हूणों के आक्रमण का पहला प्रमाण किससे मिलता है? तो वो पहला प्रमाण मिलता है स्कंदगुप्त के भीतरी स्तंभ लेख से हमको वो जानकारी मिलती है कि उन्होंने पहला आक्रमण कब करा था। अगला प्रश्न है, मिनांडर अपनी विजयों की अपेक्षा एक चिंतक के रूप में ज्यादा प्रसिद्ध था, कथन की पुष्टि कीजिए।
मिनांडर ने जो है सिक्कों पर बौद्ध प्रतीक चक्र को अंकित करवाया। इसके काल को इंडो ग्रीक राजाओं में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। जनता इसे भगवान की तरह मानती थी, यानी कि मिनांडर को, मिनांडर की बात हो रही है ना यहाँ पे, तो मिनांडर को भगवान समझती थी जनता। उसने जनता की भलाई के लिए बहुत सारे काम करे होंगे और इसकी लोकप्रियता इतनी थी कि इसकी मृत्यु होने पर इसके शरीर की राख के लिए भी लड़ाई हो गई थी। इसीलिए इसके बारे में कहा जाता है कि मिनांडर जैसा शक्तिशाली योद्धा शासक अपनी विजयों की अपेक्षा एक चिंतक के रूप में ज्यादा प्रसिद्ध हो गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, तक्षशिला के शासक, सॉरी, तक्षशिला के शक शासकों के बारे में हमें कहाँ से और क्या-क्या जानकारी मिलती है वो हमें बताना है। देखो, माउस इस वंश का प्रथम राजा था जिसने सिक, जिसके सिक्के हमें उपलब्ध होते हैं, जिन पर खरोष्टी लिपि में राजा तिरहा तिराज महान लिखा है। इसके उत्तराधिकारी एजेज प्रथम और एजेज द्वितीय थे, जिसकी जानकारी केवल सिक्कों से ही हमको मिली है। इंडो पार्थियन राजा गोंडोफर्निस ने इस वंश का अंत कर दिया। देखो ये चार क्वेश्चन है, वैसे तो अभ्यास वाले में से उठा रखा है, मैं आपको अभ्यास वाली वीडियो अगर देखी होगी तो आपको पता होगा मैंने बोला था कि भाई इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विक करके आपसे पूछेंगे, इतना बड़ा क्वेश्चन एक क्वेश्चन नहीं बनेगा। सो इस चीज़ का ध्यान रखना। अब यहाँ पे से जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं नहीं कहूँगा इस क्वेश्चन को, बस नॉर्मल सा है, ठीक है। मतलब अगर आएगा, मतलब पेपर होगा तो पता लगेगा मेरे को भाई कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, डिफिकल्ट आते हैं, ईजी आते हैं चैप्टर से, तो आइडिया लग जाता है फिर तो। अब पेपर नहीं हुआ है, पेपर होने के बाद में मेरे को अच्छे से और आइडिया लगता जाएगा, इनको अपडेट करता जाऊंगा मैं टाइम के साथ में। तो आपकी भी ड्यूटी है, अगर यार आपको मान लिया आपका पेपर होता है, आप ये वीडियो देख के गए हो, तो एक बार कमेंट में आके बता जाना कि कौन कौन सा क्वेश्चन आया था, ताकि बाकी स्टूडेंट की हेल्प हो पाए, उनको भी ज़्यादा अपडेट मिलते रहे टाइम के साथ में। चलो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अब आगे हैं मथुरा के शक, ऐसे ही आएंगे चार सकते ना, तो चारों का जिक्र आएगा। मथुरा के शक शासकों के बारे में जानकारी हमें कहाँ से और क्या-क्या मिलती है। मथुरा से प्राप्त सिंह शीर्ष एक लेख था, ये एक लेख है सिंह शीर्ष लेख जो मथुरा से मिला है, तो उसमें हमें राजुल और सोडाव राजाओं का उल्लेख मिलता है। इन दोनों को जो है महाक्षत्रप कहा गया है। इस वंश की स्वतंत्रता कनिष्क के राज्यकाल में समाप्त हो गई, जब महाक्षत्रप खरपलान और स्त्रप वंश वंश पर ने कनिष्क की अधीनता स्वीकार कर ली। जब राजा जो है ना इसके अधीन हो गए ना, उसके कनिष्क राजा के अधीन हो गए, तो उसके बाद ये खत्म हो चुका था। नासिक के शक शासकों के बारे में हमें कहाँ से और क्या-क्या जानकारी मिलती है। यहाँ के दो शासकों भूमक और नहपान का उल्लेख हमें मिलता है। नहपान इस नहपाल नहपान नहपान इस वंश का शक्तिशाली राजा था, जिसके राज्य में राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी मालवा, उत्तरी कोंकण, नासिक और पूना का इलाका शामिल था। नासिक गुहा अभिलेख, अब देखो इसमें भी क्या पूछ रखा है जानकारी और कहाँ कहाँ से मिलता है, तो कहाँ से मिला ये हमको सारी जानकारी, नासिक गुहा अभिलेख में इसकी सारी जानकारी दी गई है। नहपान की राजधानी मिन्नगर थी। इस वंश का पतन गौतमी पुत्र सातकर्णी द्वारा कर दिया गया, उसके बाद ये वंश आगे नहीं चल पाया।
उज्जैन के शक शासकों के बारे में हमें कहाँ से और क्या-क्या जानकारी मिलती है? इस राज्य की स्थापना चष्टन ने की थी। इसके मुद्राओं पर चैत्य प्रतीक मिलता है, जो मुद्राएं थे ना वहां से हमें कुछ आइडिया मिला होगा। संभवतः उसने बौद्ध धर्म अपनाया था। रुद्रदामन इस वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा था, जिसके जो है जूनागढ़ अभिलेख से हमें जिसकी जानकारी मिली थी। उसके अनेक सफलताएं अर्जित करी और दक्षिणापथ पति सातकर्णी को युद्ध में दो बार हराया था उसने। उसने सिंधु सौवीर का प्रदेश भी जीता। उसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया। गुप्त वंश के समय में इस वंश का अंत हो गया। जब गुप्त काल शुरू हुआ ना तो उसके बाद ये ज्यादा नहीं टिक पाए, जो कि हमें आने वाले चैप्टर में, अगले चैप्टर में पता लगेगा गुप्त काल के बारे में। चलो अगला प्रश्न, अगला जो है क्वेश्चन देखते हैं। कनिष्क द्वारा प्राप्त किन्हीं दो विजयों का मूल्यांकन कीजिए। दो विजय हमको बतानी है, ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट है। मैंने बोला भी था कि जो कनिष्क वाला क्वेश्चन है और एक बौद्ध महासभा वाला, वो दोनों क्वेश्चन जो भी आएंगे वो आपको याद करने हैं अच्छे से। तो कनिष्क की दो विजय बतानी है, दो नंबर में आएगा, एक विजय एक नंबर की, ठीक है, दो नंबर का क्वेश्चन बनेगा ये। कनिष्क की विजय, कनिष्क ने सर्वप्रथम कश्मीर पर विजय प्राप्त करी और वह इसे इतना अच्छा लगा कि वहां पर कनिष्कपुर नामक नगर की स्थापना कर दी। मगध की विजय, कनिष्क की महत्वपूर्ण सफलता मगध की विजय है। उसने पाटलिपुत्र पर हमला किया और राजा से बोला, सबसे अधिक मूल्यवान वस्तु उसने मांगी राजा से, तो राजा ने उसको एक बौद्ध भिक्षु अश्वघोष नाम का बौद्ध भिक्षु उसको दे दिया। अश्वघोष के प्रभाव से उसने बौद्ध धर्म अपना लिया था और फिर शांति के रास्ते पर चल पड़ा। अगला जो क्वेश्चन है वो है बौद्ध धर्म की चौथी महासभा की उपलब्धियां बताइए, उसमें क्या हुआ था वो बताना है। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ऐसे ट्विक कर सकते हैं। इसमें तीन क्वेश्चन बनेंगे, देखो ध्यान रखो। एक तो ये क्वेश्चन है जैसा हमारा, इसमें छोटे छोटे दो क्वेश्चन हो रहे हैं, बताता हूँ। बौद्ध धर्म में आए अनेक मतभेदों को समाप्त नहीं किया जा सका और बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया। जो प्राचीन सिद्धांत में विश्वास रखता था उसे हीनयान कहा गया। अब से सीधा एक, एक नंबर का क्वेश्चन आएगा, हीनयान क्या है, क्या हीनयान क्या है, बस ये पूछ लेंगे। तो जो प्राचीन बौद्ध सिद्धांतों में विश्वास रखते थे जो लोग, उनको हीनयान कहा जाने लगा। और जिस वर्ग ने समय के अनुसार उसमें परिवर्तन किए, महात्मा बुद्ध की मूर्ति की पूजा करनी शुरू कर दी, उसे महायान कहा गया। तो यहाँ पे दो समुदाय बन गए थे, हीनयान और महायान। दोनों के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है कि हीनयान क्या है, महायान क्या है। तो दोनों को समझ गए ना, आसान है। एक पूरा प्राचीन सिद्धांतों को मानता था और एक नए अपने हिसाब से सिद्धांत बनाने की कोशिश में था। बौद्ध धर्म के प्राचीन ग्रंथ पर टीकाएं लिखी जिसे महाविभास नाम दिया गया था। तो ये सारी उपलब्धियां वहां पर हुई थी और दो क्वेश्चन मैंने बीच के बता दिए जो पूछ सकते हैं। कनिष्क का कला और साहित्य में क्या योगदान था, चर्चा कीजिए, आगे जो भी लिखेंगे लिख देंगे वो, बट यहाँ तक है हमारा क्वेश्चन। तो कनिष्क कला और साहित्य का महान संरक्षक था। उस काल में मूर्ति निर्माण में गांधार कला का विकास हुआ, जिसमें मूर्ति बनाने के तरीके यूनानी थे, परंतु मूर्तियां भारतीय देवी देवताओं की बनाई जाती थी। तरीके भले ही दूसरे देशों वाले हो, लेकिन मूर्तियां किसकी बनती है, भारतीय देवी देवताओं की बनती थी। इसी भांति सारनाथ भी मूर्ति कला के केंद्र बने।
उस काल में साहित्य भी बहुत ज़्यादा लिखा गया, साहित्य समझ लो ना, किताबें वगैरह वो बहुत ज़्यादा लिखी गई थी। अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र सोदरनाथ ग्रंथ लिखे। अभी ये देखो, ये ध्यान रखना, इसमें क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होते हैं, छोटे क्वेश्चन बनने यहाँ से। तो इस लेवल से जो है अगर हम आगे जाएंगे इस क्वेश्चन के उत्तर में तो हमें जो है कुछ छोटे क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं एक एक नंबर के। जैसे पूछेंगे अश्वघोष द्वारा लिखे हुए ग्रंथ का क्या नाम है, तो वो पूछ सकते हैं बुद्ध चरित सोदानंद ग्रंथ, ये ग्रंथ लिखा था। उसके अलावा पूछेंगे नागार्जुन ने कौन से ग्रंथ का प्रचार किया, कौन सा ग्रंथ लिखा, तो क्या नाम था उसका, शून्यवाद। और माध्यमिक सूत्र ग्रंथ की रचना भी इसी ने करी थी। आयुर्वेद का ग्रंथ कौन सा था वो पूछ सकते हैं, चरक संहिता था, वो भी इसी काल में लिखा गया। इतने सारे ग्रंथ लिखे गए और ये एग्जाम में एक एक नंबर में पूछ सकते हैं इन ग्रंथों के नाम, ठीक है, ध्यान रखना। या फिर ऐसे पूछ लेंगे शून्यवाद नामक ग्रंथ किसने लिखा, ऐसे कंफ्यूज करने के लिए ऐसे भी पूछ सकते हैं चीज। सो ध्यान रखना इसका, इस क्वेश्चन में से भी कई क्वेश्चन बन रहे हैं, सो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस मायने से। चलो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं वो कमेंट में बताओगे तो यहाँ पर डेट होते रहेंगे, तो वो आपके ऊपर है भाई, अगर आप बताते हो तो मैं ऐड करता जाऊंगा। वैसे मेरी भी कोशिश रहती है कि पेपर मिल जाए, बट मिलता नहीं है। अगर आप चाहो तो आप मेरे को भेज सकते हो इंस्टाग्राम पे, तो देख लेंगे वो तो यार, जो भी जुगाड़ होगा कमेंट कर देना पहले आप, अगर भेजना हो तो पेपर वगैरह फोटो अगर मिले आपको या क्वेश्चन भेजना चाहो कमेंट में बता देना, ठीक है, वो आपकी इच्छा भाई, मैं ज़बरदस्ती कुछ नहीं कर रहा, आपका मन करे तो भेज देना, नहीं मन कर रहा तो मैं फिर भी करूँगा यार वो तो। चलो वीडियो ख़त्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है, तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।